नमस्कार, आज मैं आपको बताने वाली हूँ बचे हुए चावल से रात के बहुत ही बढ़िया सी डिश। सबसे पहले आपको दो चम्मच तेल गरम रख देना है, उसमें डाल देंगे एक चम्मच राई और एक चम्मच जीरा। उनको अच्छे से तड़कने दें, उसके बाद उसमें डाल देंगे तीन बारीक कटी हरी मिर्च और साथ ही में डाल देंगे दो उबले हुए आलू और अच्छे से मैश करके और फिर डाल देंगे उसमें हल्दी पाउडर आधी चम्मच आधी चम्मच लाल पाउडर लाल मिर्ची पाउडर। आप अपने हिसाब से जैसा तीखा खाते हैं उस हिसाब से डाल दें और स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें नमक और अच्छे से मसाले को मिक्स कर लें और बस मसाला बन कर के बिल्कुल तैयार है। आप इसको अलग से साइड रख कर लें और उसके बाद आप क्या करेंगे, जो चावल है तो चावल का आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको मसाला बना लेना है। उसके बाद चावल ले लें, जो भी रात के बचे हुए चावल हों या फिर आप तो बचे हुए चावल नहीं हो तो आप डायरेक्ट गरम गरम चावल भी लेकर के और उनको हल्का सा ठंडा कर लें और तुरंत भी ऐसे आप चावल का बना सकते हैं। तो बड़े बाउल चावल ले एक कटोरी रवा, आधा कटोरी चावल का आटा और थोड़ा सा नमक। इन सभी चीज़ों को चावल में डाल करके अच्छे से इसका डो तैयार कर लें। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके अच्छा डो बना लें और ध्यान रहे अगर ज़्यादा गीला हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा और रवा ऐड कर सकते हैं और फिर इस तरह से जो है अच्छे से इस तरह से लोई बन जानी चाहिए, इतना जो चावल का आटा है वैसा होना चाहिए। अब क्या करना है, आपको हल्का सा हाथों में तेल लगा लेना है और उसके बाद इस तरह से चावल का आटा ले लें, मतलब डो ले लें चावल का डो और इसको अच्छे से अब किसी भी शेप में आप इसको बना सकते हैं। तो सबसे पहले आप इसमें आलू का मसाला इस तरह से उंगली से दबा करके इसमें और फिर आलू का मसाला फिल कर दें और अच्छे से इसको चारों तरफ से पैक कर दें। ध्यान रहे इस, ये खुले नहीं, अच्छे से चारों तरफ से इसको पैक कर दें और आप इसको किसी भी शेप में आप रेडी कर सकते हैं, सर्कल शेप में बना सकते हैं या आप थोड़ा लंबा शेप भी कर सकते हैं, जिसको जैसा भी आप शेप देना चाहते हैं आप वैसा शेप दे लें और इस तरह से इसको अच्छे से तेल लगा करके बनाते जाएं।
और बस इसी तरह से आपको सारे जो चावल है, चावल की डो से सारे पीसेस आप बना करके रेडी कर लें। और इस तरह से आप सबसे पहले इसको, मैं इसका गोल शेप दे रही हूँ, हल्का सा चपटा इसको कर लेती हूँ, मतलब बिल्कुल गोल नहीं, हल्का सा इसको चपटा कर लूँगी। और बस अब क्या करेंगे, इस सभी पीसेस इसी तरह से बना लें। अब कोई भी बर्तन ले लें, उसमें पानी रख दें और उसके ऊपर छन्नी रख दें और जब पानी जो है तेज़ गर्म हो जाए उसके बाद जो है छन्नी पर सारे जो ये चावल के जो पीसेस बनाए हैं वो सभी छन्नी पर रख दें, ध्यान से रखें। और उसके बाद इनको सभी को अच्छे से ढक करके 15 मिनट के करीब इसको पकने दें। ज़्यादा इसको पकने में टाइम नहीं लगता है क्योंकि चावल ऑलरेडी पके हुए होते हैं। तो एक बार इस तरह से आप चाकू लगा करके देख दें, बिल्कुल क्लियर निकलेगा। तो मतलब जो ये चावल की जो पीसेस है वो बन करके बढ़िया से तैयार है। बस इसके आगे आपको क्या करना है, इन पीसेस को इस तरह से आधे आधे डिवाइड कर लें। अगर आप करना चाहते हैं तो, या अगर आप इस तरह से नहीं काटना चाहते हैं तो आप अक्खे भी जो ये पीसेस हैं इनको तड़का लगा लें। तो सबसे पहले कढ़ाई में तेल गरम रख दें एक चम्मच, उसमें एक चम्मच राई डाल दें, कड़ी पत्ते डाल दें और इन सभी जो चावल के पीसेस हैं इनको डाल दें और अच्छे से इसको दो मिनट के करीबन बस पकने दें, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और बस बचे हुए चावल से रेसिपी बन करके तैयार है। एक बार ज़रूर बना करके देखिए और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।